सो गाइस आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि 2024 में पंजाब नेशनल बैंक में minimum balance charges क्या हैं, यानी कि आप लोगों को खाते में कम से कम कितना पैसा रखना होगा, कम से कम कितना बैलेंस मेंटेन करना होगा, जिससे कि आपके ऊपर किसी भी तरह का कोई चार्ज न लग सके। क्योंकि देखिए मैक्सिमम लोगों का जब वो लोग बैलेंस मेंटेन नहीं करते हैं अपने खाते में तो उन लोगों का जो अकाउंट बैलेंस होता है वो माइनस में चला जाता है। तो यहाँ पर आप लोग का अगर देखिए अकाउंट है पंजाब नेशनल बैंक में तो आप लोग को ध्यान देने की ज़रूरत है, आप लोग को मिनिमम बैलेंस हमेशा मेंटेन करके रखना होगा, नहीं तो आपका बैंक अकाउंट का जो बैलेंस है वो माइनस में जा सकता है। तो इस वीडियो में आप लोग को डिटेल से बताने वाला हूं, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे आप लोग को सही और सटीक जानकारी मिल सके। तो बेसिकली आप यहां पर देख सकते हैं कि मैंने यहां पर पंजाब नेशनल बैंक का अकाउंट ओपनिंग कर आ, मैंने यहां पर वेबसाइट ओपन कर रखा है जिसमें लिखा हुआ है non credit related service charges, all services charges are inclusive with GST, ठीक है, यानी कि जीएसटी इसमें इंक्लूड है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है maintenance of ledger account current account, ठीक है, यानी कि आप लोगों को, आप लोगों का अगर देखिए करंट अकाउंट है, अगर आप लोगों का अकाउंट है, ठीक है, पंजाब नेशनल बैंक में, तो आप लोगों को देखिए क्वार्टरली इतना जो है कि एवरेज बैलेंस आप लोगों को मेंटेन करना होगा। अब देखिए आपके खाते में कितना एवरेज बैलेंस मेंटेन हो रहा है, कैसे इसे कैलकुलेट करेंगे इसके बारे में भी आप लोगों को बताऊँगा, ठीक है। तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहेगा। सबसे पहले ये तरीका देख लेते हैं, ये लिमिट देख लेते हैं, ठीक है। तो बेसिकली अगर आप देखिए रूरल क्षेत्र से हैं तो आपको जो है कि अपने अकाउंट में क्वार्टरली जो है कि वन थाउजेंड मेंटेन करना होगा। अगर आपको देखिए ये क्वार्टरली मेंटेन करने का मतलब आपको समझ में नहीं आ रहा होगा तो मैं आपको कैलकुलेट करके भी दिखाने वाला हूँ कि आप लोगों का जो है कि एवरेज बैलेंस कितना मेंटेन हो पा रहा है, ठीक है। आप लोग कैसे कैलकुलेट करेंगे इसके बारे में भी आप लोग बताऊँगा, ठीक। तो अगर आप देखिए ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो एक हज़ार रुपया, सेमी अर्बन क्षेत्र से हैं तो दो हज़ार रुपया, अर्बन क्षेत्र से हैं तो पाँच हज़ार रुपये है। अगर आप मेट्रो क्षेत्र से हैं तो दस हज़ार रुपये आप लोग को खाते में मेंटेन करना होगा। लेकिन अदरवाइज़ अगर आप लोग मेंटेन नहीं करते हैं तो आप लोग का अकाउंट बैलेंस अगर माइनस में चला भी जाता है ना तो आप लोग को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये आर बी आई का कहीं पर भी कोई भी रूल नहीं है कि अगर आपका अकाउंट बैलेंस माइनस में होता है तो उसे आप लोग को पे करना पड़ेगा, ठीक है। ये मैंडेटरी है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक। तो ये देखिए था जो है सिटी सर्च के लिए यहाँ पर charges per quarter for non maintaining minimum balance, यानी कि अगर आप अपने अकाउंट में अपना जो है कि बैलेंस अगर मेंटेन नहीं करते हैं तो जो चार्जेस लगते हैं वो चार्जेस आप लोग को यहाँ पर दिखाई दिया जा रहा है, ठीक है। यहाँ पर अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं, अगर आप मेंटेन नहीं करते हैं अपने अकाउंट के बैलेंस को, ठीक है, जो तो जो भी क्राइटेरिया है, तो आप लोगों के ऊपर चार सौ रुपये का चार्जेस लगते हैं। अगर आप सेमी अर्बन क्षेत्र से हैं तो पाँच सौ रुपये का लगेगा। अगर आप शहर से हैं, ठीक है, तो आपको यहाँ पर छः सौ रुपये का भी चार्ज आप लोगों को देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये देखिए चार्जेस हैं अगर आप लोग अकाउंट बैलेंस मेंटेन नहीं करते हैं तो। अब चलिए बात करते हैं कि आप लोग कैसे चेक करेंगे कि आपका अकाउंट में जो बैलेंस है कितना मेंटेन हो रहा है, क्वार्टरली कितना मेंटेन हो रहा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आप लोगों को एवरेज बैलेंस कैसे जो है चेक करना है कि आपके खाते में एवरेज बैलेंस कितना जो है कि हो रहा है, जो है कि क्वार्टरली, ठीक है, जिससे कि आपके अकाउंट में किसी भी तरह का माइनस ना लग सके, चार्जेस ना लग सके। तो आप लोग को कैसे जो है कैलकुलेट करना है उसके लिए मैंने यहाँ पर आई कैलकुलेटर ओपन किया है इसका वेबसाइट का, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर कैलकुलेट करने का क्या तरीका है, यहाँ पर लिखा हुआ है first month E O D closing balance, जैसे कि जैसे कि मान लीजिए मेरा फर्स्ट मंथ है, मैं मुझे तीन महीना का जो है कि आ, मुझे मेंटेन करना है, ठीक है। तो फर्स्ट मंथ में के अंत में जो है कि पहले महीना के अंदर में मैं मान लेता हूँ कि मेरे खाते में सात हज़ार रुपया था, ठीक। और दूसरे महीने के अंदर में मैं मान लेता हूँ कि मेरे खाते में जो है कि नौ हज़ार रुपया था, ठीक है। नौ हज़ार रुपया बचा था मेरे खाते में दूसरे मंथ के। जैसे कि जनवरी के लास्ट में इकतीस जनवरी को सात हज़ार रुपया था, उनतीस फरवरी को नौ हज़ार रुपया था, और मार्च में बात करें तो इकतीस मार्च को मान लेते हैं कि मेरे अकाउंट में बारह हज़ार रुपया था, ठीक। अब यहाँ पर देखिए आप लोग का ओरिजिनल कैलकुलेट करके यहाँ पर आ रहा है आपका। देखिए यहाँ पर एवरेज क्वार्टरली बैलेंस यहाँ पर पर डे आ रहा है कितना, तीन सौ सात रुपया, जबकि एवरेज क्वार्टरली बैलेंस आपका आ रहा है पर क्वार्टर, यानी कि जितना आप लोगों को चाहिए वो कितना है, नौ हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपया, ठीक है। तो ये लगभग देखिए कैटेगरी किस में आ गया, शहरी क्षेत्र में। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो ये देखिए एक हज़ार रुपया रहेगा ना, जो यहाँ पर नौ हज़ार तीन सौ कुछ रुपया लिखा हुआ है, एक हज़ार रहेगा तो भी चलेगा, ठीक है। यानी कि आपको मंथ में कम से कम जो है कि जैसे कि मैं यहाँ पर दो हज़ार रुपया अगर मैं कर देता हूँ तो देखते हैं कितना होता है। दो हज़ार रुपया अगर करेंगे तो यहाँ पर छः हज़ार रुपया हो गया, ठीक। और यहाँ पर अगर हम सात की जगह पर एक हज़ार रुपया कर देते हैं कि पहले मंथ में मुझे एक हज़ार रुपया था, तो भी आपका मेंटेन हो रहा है भाई, तो भी आप लोग का मेंटेन हो रहा है, ठीक है। तो आप लोग को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप पहले मंथ में एक हज़ार रुपया और दूसरे मंथ में मंथ में लास्ट में नौ हज़ार रुपया, तीसरे मंथ के लास्ट में अगर आप दो हज़ार रुपया रखते हैं ना, तो भी आपका एवरेज बैलेंस मेंटेन हो रहा है, आप लोग को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर ये जो जो आप लोग को चार हज़ार दिख रहा है ना, ये बस आपका थाउजेंड रुपया से कम नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका भाई दिक्कत होने वाला है, ठीक है। आपके ऊपर मेंटेनेंस का चार्जेस लगने वाला है, ठीक है। तो ये चार्जेस हालांकि आप लोग को देना नहीं पड़ता है, बाकी बैंक मैनेजर से सल्टा पलटा करके आप लोग जीरो भी एस कर सकते हैं, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से हेल्प मिला होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ।